हेलो बच्चों, तो आप चाहे इलेवेंथ में हो चाहे ट्वेल्थ में हो, ये शायरी आपके लिए और इसी शायरी से शुरुआत करेंगे हम NEET EXAM 2020-22 की। तो शायरी ज़रा सुनिए, गौर फरमाइएगा कि रो पड़ेंगी आंखें तेरी, आसमान से ऐसी खबर भी आएगी। रो पड़ेंगी आंखें तेरी, आसमान से ऐसी खबर भी आएगी। आज तेरे हाथों में रेत है, आज तेरे हाथों में रेत है तो क्या हुआ, कल इस समंदर में तेरी लहरें भी आएंगी, इस समंदर में तेरी लहरें भी आएंगी। तो इसी लहरों का इंतज़ार करते हुए, क्योंकि आप सब अपनी आंखों में सजाए हुए हैं NEET 2022 के सपने और शायद आगे के भी कुछ सपने, तो उसके लिए हम थोड़ा सा आपके लिए एक छोटा सा वीडियो लेके आए हैं ताकि आपको जो प्रॉब्लम फेस हो रही है नीट फॉर्म फिल करने में वो थोड़ी सी दूर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की NEET EXAM से रिलेटेड कुछ छोटी छोटी मगर मोटी बातें। तो किसकी बात कर रहे हैं हम? हम बात कर रहे हैं NEET 2021-22 जो अभी इसी साल होने वाला है। क्या है इसमें खास बात? इसी साल का मतलब इस सेशन में होने वाला है। सबसे पहली बात कि इसके फॉर्म कब से स्टार्ट हो गए हैं, तो हाँ जी आपने सही सुना है, इसके जो फॉर्म है वो सिक्स्थ अप्रैल से स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट अप्लाई की अभी तक जो है लेटेस्ट जो बता रही हूँ मैं आपको, वो लास्ट डेट है सिक्स्थ अप्रैल, सिक्स्थ मई 2022। अब एक खास बात जो सभी को जाननी होती है कि एग्ज़ाम कब है, तो एग्ज़ाम की डेट जो है वो अभी तक कंफर्म नहीं है क्योंकि थोड़ी कश्मकश है और वो कश्मकश ये कह रही है कि शायद सेवनटीन्थ या 22, यानी कि 17 या 22 जुलाई के आसपास की दो डेट जो है वो अभी बताई जा रही है, लेकिन कंफर्मेशन नहीं है। मतलब आज से आपके पास मई, जून, जुलाई जो है दो महीने तो आप, ढाई महीने तो आप अपनी प्रिपरेशन के रख सकते हैं, और अगर आपने शुरू से पढ़ा है तो फिर कोई बात ही नहीं है, ठीक है। और इलेवेंथ वाले भी ध्यान रखें क्योंकि अगले साल उन्हें शायद NEET देनी है, तो उसके लिए कुछ चीज़ें तो वही सेम रहेगी। तो ये जो थी ये कुछ मेन मेन पॉइंट थे NEET 2021-22 के लिए जो अभी ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए और कुछ एक्स्ट्रा बातें जो आपके सामने कंफ्यूजन क्रिएट करती है। सबसे पहले कि NEET का रजिस्ट्रेशन कहाँ से भरे, तो देखते हैं कहाँ से भरना है।
जब आप गूगल पे जाएंगे और गूगल पे NEET रजिस्ट्रेशन सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट साइट मिलेगी रजिस्ट्रेशन फॉर्म NEET की, जो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए ये ministry of health and family welfare की एक साइट खुल गई है यहाँ पे, ये देखिए, और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है पब्लिश डेट अप्रैल 16 2022। ये एक साइट है, आप बस गूगल पे जस्ट आपको सर्च करना है। यहाँ पे जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन फॉर NEET सर्च करेंगे, ये देखिए NEET का जो है आपके पास फॉर्म आ गया है। National eligibility cum entrance test UG करवाती है ये, और मेडिकल लेवल पे मेडिकल में जाने के लिए आपको ये एग्जाम देने होते हैं स्पेशली। अभी बताते हैं और भी। ये देखिए सारी apply on registration, fill online application form, pay examination fees. वैसे आपको कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप किसी भी कंप्यूटर सेंटर पे, साइबर कैफे पे जाकर करेंगे तो वो कर देंगे। यहाँ पे सारी चीज़ें आपको दिख रही है, कुछ इस तरह का आपको जो है आपका इसको फ्रंट दिखेगा। चलिए अब कर लेते हैं हम कुछ खास बातें जो आपको कंफ्यूजन। एक तो आपने डेट देख ली, एक आपने देख लिया कब लास्ट डेट है। अब सबसे पहला सवाल, कौन दे सकता है? सवाल ये आता है, ठीक है। और हम किस NEET की बात कर रहे हैं? इसी साल होने वाली 2022 वाली NEET की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो अभी क्लास ट्वेल्थ में है या क्लास टेंथ में, जिसको हम क्या बोलते हैं, पढ़ रहे हैं, है ना, अभी एग्जाम देंगे, या हम बोल सकते हैं अपीयरिंग है, वो दे सकते हैं। लास्ट, जिन्होंने last year class twelfth complete कर रखी है वो क्या कर सकते हैं, ये NEET EXAM दे सकते हैं। तीसरा, अगर आप बीएससी, बीटेक या आप एडिशनल, एडिशनल आज सब, सब कुछ समझते हैं, जिन्होंने क्या किया होता है, मैथ्स के साथ बायो लिया होता है और बायो ली हुई है आपने, एडिशनल में बायो ली हुई है, तब भी आप क्या कर सकते हैं, ये NEET का एग्जाम दे सकते हैं। दूसरी चीज़, ये सब तो ठीक चीज़ है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है एज, जिसमें आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है। तो पहली दूसरी चीज़ हम देख लेते हैं, एज क्या चाहिए हमें, यानी आयु।
तो मिनिमम यानी कि सबसे कम आयु, जिसको हम क्या बोलते हैं, मिनिमम एज, जो वो है सत्रह साल। चाहे आप ट्वेल्थ में हो, चाहे आप ट्वेल्थ पढ़ रहे हो, चाहे आपने ट्वेल्थ कंप्लीट कर ली हो, आपकी उम्र कम से कम सत्रह साल होनी चाहिए। अब ये काउंट कैसे करेंगे? तो अगर हम इस ईयर की बात करें, 2022 के अगर इस एग्जाम की बात करें, तो इस ईयर के इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक आप सत्रह साल के हो जाने चाहिए। ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपने फॉर्म भरा हो तब आप सत्रह साल के हो, लेकिन इकतीस दिसंबर दो, इकतीस दिसंबर 2022 तक इस डेट को आप सत्रह साल के, उससे पहले हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके बाद नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बोलो कि मैम मैं तो एक जनवरी 2023 में सत्रह साल का हूँगा, तो फिर आप ये फॉर्म नहीं भर सकते। ठीक है, इसके लिए एक छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल दे देती हूँ कि अगर आपका जन्म, अगर आपका जन्म इकतीस बारह दो हजार पांच या उससे पहले हुआ हो, या तो इकतीस बारह, इकतीस दिसंबर 2005 को हो गया हो तब भी ठीक है, लेकिन उससे पहले किसी मंथ में हुआ हो, नौवें, दसवें, ग्यारहवें, पर 2005 सन होना चाहिए, तब आप ये एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन आप बोले कि मैम नहीं, मैं तो पैदा हुआ हूँ दो जनवरी 2006 में, तो आप ये एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, माफ़ कीजिएगा, सो सॉरी। ठीक है, आपको बात समझ में आ गई। ये एग्जाम्पल था और ये गाइडलाइन थी जो NEET द्वारा दी गई है। उसमें आप चाहे ट्वेल्थ पढ़ रहे हो, ट्वेल्थ पास आउट हो, आपने ट्वेल्थ में तीन चार बार एग्जाम देने के बाद ट्वेल्थ पास की हो, सप्लीमेंट्री से ट्वेल्थ पास की हो, उससे कोई लेना देना नहीं। उसके लिए वहाँ पे अलग-अलग कोड है, वो कोड वन है और एक कोड टू है। कोड वन तो उनके लिए जो अपीयरिंग है और कोड टू वो है जो या पास मतलब लेट पास आउट हुए हैं, बीएससी कर रहे हैं, एमएससी कर रहे हैं, जो भी अगर देना चाहते हैं। अब तीसरा सवाल जो अब तक की सबसे बड़ी हाईलाइट थी वो थी कि मैक्सिमम एज क्या है, मैं कब तक दे सकता हूँ NEET. तो पहले इसकी उम्र 25 से 30 थी, मतलब जनरल ओबीसी एससी के लिए अलग-अलग थी, लेकिन हाल ही में दो तीन महीने पहले हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने ये गाइडलाइन दी है कि आप किसी भी उम्र तक NEET दे सकते हैं, मतलब आप कितनी भी बार सत्रह साल होने के बाद आप चाहें तो जब तक जिंदा रहें NEET दे सकते हैं, आपको कोई नहीं रोक सकता। अभी तक की ये गाइडलाइन जो है हमारी गवर्नमेंट ने हमें दी है। तो ये बातें खत्म हो गई। और क्या कंफ्यूजन हो सकते हैं? और एक ही कंफ्यूजन हो सकता है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए।
ठीक है, क्या क्या पेपर्स चाहिए इसके लिए, हमारे पास क्या क्या होना चाहिए। ठीक है, तो पहला आपके पास एक तो आपका फोटो होना चाहिए, पासपोर्ट साइज, एक पोस्ट कार्ड साइज फोटो भी होना चाहिए। दो तरह के फोटो चाहिए, ठीक है। वो आप फोटोग्राफर से बोलेंगे कि मुझे पासपोर्ट चाहिए, फोटोग्राफ चाहिए, वो आपको बता देगा, ठीक है। तीसरा है आपके सिग्नेचर, हस्ताक्षर। और क्या चाहिए, आपके फिंगरप्रिंट चाहिए। हाँ, ये जो हस्ताक्षर है वो एक्चुअली मेंशन किया हुआ है फ्लो में होने चाहिए। फ्लो में मतलब कि जैसे मेरा नाम प्रिया है तो मैं ऐसे प्रिया हस्ताक्षर नहीं करूंगी कैपिटल में, मैं जै-, मेरा जैसा फ्लो है मतलब मिक्सिंग, जैसे मैं ये, ये प्रिया ऐसे लिखना है, फ्लो में लिखना है, हैंड फ्लो में लिखना है, ठीक है। ऐसे नहीं कैपिटल, वरना कोई भी कॉपी कर लेगा। तो कैपिटल में तो भाई कोई भी ऐसे कॉपी कर सकता है, आपको हैंड फ्लो में करने हैं, ये ध्यान रखिए। फिंगरप्रिंट्स आपको सारी दस के दस उंगलियों के फिंगरप्रिंट करने हैं, ताकि आप अगर आपकी जगह कोई और मुन्ना भाई एमबीबीएस बन के बैठा है, किसी ने आपके एग्जाम का पेपर चोरी करके खुद डॉक्टर बनने की तैयारी कर रहा है, तो आपको वो इससे पहचान सकते हैं अपने फिंगरप्रिंट से। आपके लिए यही है सब कुछ, ठीक है। लास्ट ईयर जो सब कुछ हुआ उसको ध्यान में रखते हुए NEET में जो लोग पकड़े गए उसको सिक्योरिटी और बढ़ा दी गई है। तो यही चाहिए। एक आपको चाहिए आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है, जिसको हम क्या कहते हैं, जाति प्रमाण पत्र जो होते हैं। एक तो ईडब्ल्यूएस नया चला हुआ है अभी, एक ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सेंट्रल का होना चाहिए, ठीक है, स्टेट वाला नहीं चलेगा। ओबीसी, एससी, एसटी, ठीक है, हो गए। और अदर भी एक कैटेगरी मान लेते हैं, चलिए अदर जो भी कैटेगरी लगती है। अब इनमें क्या खास बात है कि ये जो ईडब्ल्यूएस है, ये, ये कह रहे हैं एससी एसटी का तो कभी भी किसी भी ईयर का चलेगा। ये कह रहे हैं कि जो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी है वो 2022 जनवरी से पहले का होना चाहिए, या मतलब, अ, जनवरी के बाद का होना चाहिए, सॉरी जनवरी 2022 के बाद बना हुआ चाहिए होना चाहिए या जनवरी में बना हुआ, मतलब लास्ट ईयर का नहीं होना चाहिए, 2021 का नहीं चलेगा, फिर आपको रिन्यू कराना पड़ेगा, उसका प्रोसेस होता है, आप जाके पता करिए तो आपको वहाँ पे पता चल जाएगा। जैसे ये सर्टिफिकेट रिन्यू होते हैं, मतलब इनकी जो ख़त्म हो जाती है, छः महीने की होती है, तो उसके बाद वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है, तो उसके बाद इनको वापस रिन्यू करवाना, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यू कराते हैं ना, वैसे ही। उसके बाद आपको चाहिए सिटीजन सर्टिफिकेट। ये क्या है? ये है आपके कि जिस जगह पे आप रहते हैं, है ना, नागरिकता जिसको बोलते हैं, कि आप भारत के वासी हैं, क्योंकि उसमें एनआरआई भी भर सकते हैं NEET का एग्जाम, मतलब फॉरेन में रहने वाले स्टूडेंट भी एग्जाम भरते हैं। तो इसमें आप क्या लगा सकते हैं? इसमें आप लगा सकते हैं सिटीजन सर्टिफिकेट के आप के अंदर आप क्या लगा सकते हैं, एक तो आधार लगा सकते हैं, है ना, और आपका जो मूल निवासी प्रमाण पत्र होता है ना, सब जगह का बना हुआ, जिसको डोमिसाइल सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो लगा सकते हैं। और भी आप जब साइट खोलेंगे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। और इन सर्टिफिकेट के साथ अगर आप वो हैंडीकैप में आते हैं, यानी कि अगर आप विकलांग के उसमें आते हैं या आपका कोई हेल्थ इशू है, तो उसके लिए अलग से वहाँ पे सब कुछ फॉर्म दे रखा है, वो आप भर सकते हैं। हम सिर्फ मोटी मोटी जनरल बातें कर रहे हैं, तो ये ये चीज़ें आपको जो है उसके लिए चाहिए, इसको प्रिपेयर करके रखिए अपने साथ और खुद जाइए फॉर्म भरवाने में। हाँ, अगर इसमें कोई गलत, वैसे तो आपको बहुत सावधानी बरतनी है, लेकिन कोई गलती हो जाती है, क्योंकि मेन प्रॉब्लम यही होती है, कई बार हम क्या कर देते हैं, पेमेंट कर देते हैं ऑनलाइन, लेकिन हमसे कोई लिखने में गलती हो गई है या साइन करने में गलती हो गई है, तो एक विंडो खुलता है जिसको बोलते हैं करेक्शन विंडो। वो शायद लास्ट डेट निकलने के बाद खुलता है, जिसको हम बोलते हैं भूल सुधार खिड़की, ठीक है, ज़्यादा ही मैम हिंदी में ट्रांसलेट कर रही है, ठीक है। तो ये गलतियां अगर आपसे कुछ हो जाती हैं तो आप करेक्शन विंडो में जाके उसे करेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है, मान लो आपके पास ईडब्ल्यूएस नहीं है, या जैसे वो कह रहे हैं कि जनवरी से पहले का चाहिए, या S C S T certificate आपने अभी बनवाना शुरू किए हैं तो अभी आपके पास नहीं है, तो आप एक एफिडेविट दे सकते हैं। एफिडेविट क्या होता है? एफिडेविट ये चीज़ होती है कि उस पर एक पत्र वहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाता है, एक पत्र होता है, घोषणा पत्र जिसको कहते हैं एफिडेविट को।
डिक्लेरेशन फॉर्म है ना, घोषणा पत्र, एफिडेविट, डिक्लेरेशन फॉर्म, ये मिलेगा आपको फॉर्म पे। वहाँ पे एक तो ये चीज़ लिखी होती है कि आपने जो जो भी ऊपर कहानी बताई है अपने बारे में, जो भी इंफॉर्मेशन दी है वो सही है, तो उस पर साइन कर दीजिए। और दूसरा एक ये होता है एफिडेविट कि अगर मेरे पास ये सर्टिफिकेट है पर इसकी वैलिडिटी खत्म हो गई है तो मैं अगले छः महीने या अगले तीन महीने में नया सर्टिफिकेट बना के यहाँ पे पेश कर दूंगा या अपलोड कर दूंगा या तैयार करवा लूँगा। ऐसा एक एफिडेविट भी बनाया जाता है। सबसे मेन बात कि सारी कहानी तो आपने बता दी है ना, फीस क्या है, मेन काम तो किसका है, पैसों का। तो फीस पे आ जाते हैं। फीस में क्या है कि अगर आप ईडब्ल्यूएस हैं या ओबीसी है तो आपको पंद्रह सौ रुपये देने हैं, इंडियन रुपीस है ना, डॉलर में नहीं। और अगर आप जनरल कैटेगरी में, जनरल समझ गए ना, सामान्य, जैसे कि मैं हूं, अगर मेरे को कोई कीड़ा लग जाए कि नहीं मैं इस बार NEET दूं तो सोलह सौ रुपये के बचीड़े खाने हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप एससी एसटी हैं या कोई अदर कास्ट में है तो उसको नौ सौ रुपये देने हैं। ये अभी तक की फीस है, ठीक है। तो बात समझ में आई। तो पंद्रह सौ, सोलह सौ और नौ सौ में आपकी आंखों में आंसू आने वाले हैं और आसमान से वो खबर आने वाली है और समंदर में लहरें भी आने वाली है। लेकिन उसके लिए क्या चाहिएगी? मेहनत, जो हम तो करवा रहे हैं लेकिन आपको भी करनी है, ठीक है। तो अभी से शुरू हो जाइए, ट्वेल्थ में जितने भी चैप्टर आ गए हैं उसके होमवर्क सॉल्यूशन वीडियो आप देख डालिए, क्योंकि वहाँ पे सब जगह जो है NEET वीट के क्वेश्चन डाले हुए हैं पुरानी NEET के, और पढ़ना पढ़ाई इलेवन ट्वेल्थ की दोनों की करनी पड़ेगी, इलेवेंथ भी पढ़नी पड़ेगी और ट्वेल्थ भी पढ़नी पड़ेगी, कोई कंसेशन नहीं है। इधर तो फीस में कंसेशन मिल जाएगा, इधर नहीं मिलेगा, मेहनत में कोई कंसेशन नहीं है, ठीक है। अब कुछ लोग बच्चे पूछ रहे हैं सीट के बारे में कि मैम सीट कितनी है, क्योंकि वही तो खेल शुरू होगा, है ना। तो सीट का ऐसा माना जा रहा है, लास्ट ईयर तो पाँच हज़ार थी, इस बार कह रहे हैं कुछ आठ हज़ार पाँच सौ के आसपास की सीट बता रहे हैं। ये कंफर्मेशन नहीं है, इसके मैं डाउटफुल हूँ क्योंकि मैंने भी कहीं पढ़ा है, मतलब सर्च किया है गूगल वूगल पे, और एग्जैक्ट सीट का पता आपको गवर्नमेंट द्वारा दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा माना जा रहा है अभी कि आठ हज़ार पाँच सौ समथिंग सीट है, पिछले साल पाँच हज़ार समथिंग थी। तो शुरू हो जाइए मेहनत करने के लिए और समुंदर में अपनी लहरें उठाने के लिए। तो देखते रहिए, और आगे भी मेरा एक वीडियो आ रहा है, आपको जान के खुशी होगी, जिसमें हम वही ट्वेल्थ के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं और क्या-क्या स्कोप है, NEET करनी है उसके साथ और क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते रहिए, हंसते रहिए और बन जाइए डॉक्टर।